Hello students, welcome to VAYU LEARNING. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का chapter cell, the unit of life. तो ये चैप्टर जो है इसमें आज जो हम थोड़ा सा बेसिक पढ़ने वाले हैं, सेल क्या होता है, सेल थ्योरी क्या होती है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं सेल क्या है। देखो सेल की ये जो डेफिनेशन है, fundamental structural and functional unit of all living organism. बचपन से हम ये डेफिनेशन पढ़ते आ रहे हैं कि जो सेल है वो हमारा क्या है, बेसिक यूनिट है सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म का। हमारा पूरा बॉडी जो है वो किसका बना हुआ है, सेल का बना हुआ है, ठीक है। हमारी पूरी बॉडी सेल की बनी है। और हमारी ये बॉडी में, क्योंकि हम क्या बोलते हैं कि सेल है, सेल मिलके क्या बनाता है, टिश्यू बनाता है। टिश्यू से फिर क्या बनता है, ऑर्गन बनता है, ऑर्गन बनता है। फिर उसके बाद क्या बनता है, ऑर्गन सिस्टम बनता है, ठीक है, ऑर्गन सिस्टम बनता है। जैसे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, ठीक है। तो हमारी पूरी बॉडी सेल की बनी हुई है और वही सेल हमारी बॉडी में बहुत सारे फंक्शन भी करवाता है। जैसे हमारा, अ, जो है ये एक्सक्रीटरी सिस्टम है, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, इतने सारे बॉडी में सिस्टम प्रेजेंट है। अगर किसी भी सिस्टम में कुछ भी खराबी आ गई, कुछ अबनॉर्मेलिटी आ गई, तो क्या होगा, हमारी बॉडी पे भी उसका असर पड़ेगा, तो हमारे बॉडी के फंक्शनिंग में प्रॉब्लम आएगी। तो हम कह सकते हैं कि सेल क्या है, हमारा बॉडी का स्ट्रक्चर तो बना ही रहा है, साथ में पूरा बॉडी का जो फंक्शन है वो भी करवा रहा है। ओके, तो सेल क्या हुआ, functional fundamental structure functional unit of all living organism, basic unit है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। अब सेल की जो डिस्कव, जो डिस्क्राइब है, सबसे पहले देखा किसने था और डिस्क्राइब किया था एक लाइव सेल को। किसने किया था डिस्क्राइब, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, ठीक है, इन्होंने डिस्क्राइब किया था सेल को। और जो रॉबर्ट ब्राउन थे, इन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था, इन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था। जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो सेल के बने होते हैं। अब यहाँ पर इस बेसिस पे हम बात करें तो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर सिर्फ एक सेल प्रेजेंट होता है, सिर्फ एक सेल, ठीक है, और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि हम, हमारी पूरी बॉडी क्या है, बहुत सारे सेल्स की बनी हुई है, ठीक है। लेकिन जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं इनके अंदर क्या है, क्योंकि सिर्फ एक सेल प्रेजेंट है इसीलिए इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करते हैं, किसी, किसी ऊपर, किसी और के ऊपर निर्भर नहीं करेंगे ये, ठीक है। और ये जितने भी इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं इनकी लाइफ के, ये खुद इनका एक ही सेल करेगा, मतलब वो एक सेल डाइजेशन भी करेगा, वो एक सेल एक्सक्रीशन भी करेगा, दोनों काम करेगा। तो यानी जितने भी इंपॉर्टेंट फंक्शंस होंगे वो सिंगल सेल जो है वो ही करेगा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में, ठीक है। तो ये हमने एक देखा कि सेल क्या है और दो तरह के organism, unicellular, multi cellular. Next जो है वो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं सेल थ्योरी के बारे में। ये भी जो है ये हमने छोटी क्लासेस में पढ़ रखी है। सेल थ्योरी क्या होती है इसके बारे में बात करते हैं। देखो 1838 में जो शेल्डन थे, एक बॉटनिस्ट थे ये, तो इन्होंने क्या किया, प्लांट्स के ही ऊपर काम करते होंगे ये, बहुत सारे प्लांट्स को ऑब्जर्व किया और क्या कहा कि जितने भी प्लांट्स हैं सभी में डिफरेंट डिफरेंट तरीके के सेल्स होते हैं, ठीक है, और वो क्या बनाते हैं, टिश्यू बनाते हैं। ये चीज़ इन्होंने शेल्डन ने देखी प्लांट्स के अंदर। ऐसे ही एक जूलॉजिस्ट थे जिनका नाम था शेकवान, थियोडर शेकवान, इन्होंने ये चीज़ एनिमल्स के अंदर देखी, एनिमल्स के अंदर डिफरेंट तरीके के सेल्स देखे। और एक चीज़ इन्होंने और ऑब्जर्व करी कि एनिमल्स के अंदर एक पतली सी लेयर प्रेजेंट होती है, आउटर लेयर सेल की, इसको हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन।
एक और चीज़ उन्होंने क्या देखी कि जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, सेल वॉल प्रेजेंट होती है। प्लांट्स के अंदर सेल वॉल जो थी, ये चीज़ भी उन्होंने देखी। तो इस बेसिस पे शेकवान ने हाइपोथेसिस प्रपोज करी और ये क्या बोल रही थी, bodies of animals plants are composed of cells and product of cells. ये चीज़ शेकवान ने बोली। लेकिन इन दोनों में से किसी ने भी ये नहीं बताया कि जो सेल होते हैं उनका फॉर्मेशन कैसे होता है, ठीक है। तो ये चीज़ की वजह से ये थ्योरी मॉडिफाई करी किसने, रुडोल्फ विर्चो ने। इन्होंने 1855 में ये बता दिया कि जो एक सेल होगा वो जब डिवाइड करेगा उसी से नया सेल बनेगा, यानी प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही न्यू सेल्स का फॉर्मेशन होता है। तो फिर दो पॉइंट्स निकल के आई सेल थ्योरी के जो मॉडिफाई होकर आई। पहला पॉइंट क्या आया कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है they are composed of cells and product of cells. Second point क्या निकला, all cells arise from the pre existing cells. ये हो गई सेल थ्योरी। अब नेक्स्ट हम एक थोड़ा सा ओवरव्यू देखते हैं इस चैप्टर में। तो अब हम बात करते हैं कि जो एक सेल है, अगर हम ओवरव्यू देखें तो सेल के अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। पहले हम बात करते हैं न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस क्या होता है, डेंस मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर जिसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं। इसमें क्रोमोसोम्स होते हैं जिसमें जेनेटिक मटेरियल यानी कि डीएनए प्रेजेंट होता है, ठीक है, न्यूक्लियस। बात करते हैं यूकैरियोटिक सेल हम किसको बोलेंगे, प्रोकैरियोटिक सेल किसको बोलेंगे। जिस सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से बाउंड है उनको हम बोलते हैं यूकैरियोटिक सेल्स, यानी मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस प्रेजेंट है। यूकैरियोटिक सेल्स तो हो गए। अब बात आती है प्रोकैरियोटिक सेल्स। सेल्स जिनके अंदर जिन मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस एब्सेंट होता है उनको हम प्रोकैरियोटिक सेल्स बोलते हैं। अब इसके साथ में ही और क्या होता है, सेल के अंदर साइटोप्लाज्म, चाहे प्रोकैरियोटिक सेल है चाहे यूकैरियोटिक सेल है, दोनों में एक सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स जिसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं वो प्रेजेंट होता है। ये साइटोप्लाज्म जो होता है सेल में जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है वो इसी के अंदर होती है, चाहे प्लांट सेल हो चाहे एनिमल सेल हो, दोनों में, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है ऑर्गेनल्स। देखो कुछ मेम्ब्रेन बाउंड डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर जिनको हम ऑर्गेनल्स बोलते हैं ये यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होते हैं। ये कौन कौन से ऑर्गेनल्स होंगे, endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes, mitochondria, microbodies और वैक्यूल्स। लेकिन जो प्रोकैरियोटिक सेल है उनके अंदर इस तरह के मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट देखो क्या होते हैं, राइबोसोम्स। राइबोसोम्स क्या होते हैं, ये भी प्रेजेंट होते हैं सेल में। ये नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स होते हैं जो सभी सेल्स में, प्रोकैरियोटिक सेल्स और यूकैरियोटिक सेल्स, इन दोनों में प्रेजेंट होते हैं। देखो राइबोसोम्स भी जो होते हैं वो साइटोप्लाज्म में तो मिलते ही हैं, इसके साथ में जो प्लांट्स में क्लोरोप्लास्ट होता है उसमें भी हमें राइबोसोम्स देखने को मिलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में राइबोसोम्स देखने को मिलते हैं और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है उसमें भी राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसके साथ में और क्या होता है, सेंट्रोसोम, जो एनिमल सेल होता है, ठीक है, उनके अंदर कुछ नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स जिनको हम बोलते हैं सेंट्रोसोम्स, ये क्या करते हैं, सेल डिवीजन में हेल्प करते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं।
अब देखो लास्ट में हमें बताया कि जो सेल होता है उसका साइज, शेप, उसकी एक्टिविटीज़ भी वेरी करती है। जैसे कि जो माइकोप्लाज्मा है, यहाँ पर ये स्मॉलेस्ट सेल है, लगभग पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर का लेंथ में। बैक्टीरिया का थ्री टू फाइव माइक्रोमीटर में होता है, ठीक है। लार्जेस्ट आइसोलेटेड सिंगल सेल किसका है? जो एग होता है ऑस्ट्रिच का, वो लार्जेस्ट सेल है, ओके। उसके बाद यहाँ पर हमें बहुत सारे सेल्स बताए हुए हैं, जैसे red blood cell RBC round होते हैं, बाइकनकेव स्ट्रक्चर है। डब्ल्यूबीसी सेल जो होते हैं वो अमीबॉइड शेप होती है, ठीक है। लॉन्ग और नैरो शेप होता है, जो एपिथेलियल कॉलमनार एपिथेलियल सेल्स होते हैं उनकी शेप होती है। नर्व सेल्स जो होते हैं ये ब्रांच्ड होते हैं और लॉन्ग होते हैं, ठीक है, लॉन्गेस्ट होते हैं। ट्रेकिएट जो है वो इलोंगेटेड होते हैं। Mesophyll cells round and oval होते हैं। तो हमें शेप बताई हुई है कैसी हो सकती है। मल्टी सेल ऑर्गेनिज्म में रेड ब्लड सेल जो है आरबीसी कितने होते हैं, सेवन पॉइंट ज़ीरो माइक्रोमीटर होता है इनका डायामीटर। उसके बाद नर्व सेल्स हमने बोला अभी लॉन्गेस्ट सेल्स होते हैं। फिर सेल्स जो है वो शेप में भी वेरी करते हैं, डिस्क शेप होते हैं, हमने अभी देखी शेप कैसी कैसी है, disc shape, polygonal, columnar, cuboid, thread like, irregular. तो शेप जो होती है सेल की वे, वो भी वेरी करती है, जिस तरह का फंक्शन वो करेंगे उसके अकॉर्डिंग उनकी शेप वेरी करती है। तो ये था आज की क्लास का एक बेसिक हमने ओवरव्यू देखा, सेल के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट होता है, सेल थ्योरी देखी और सेल क्या है। नेक्स्ट हम जो है स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्लास में प्रोकैरियोटिक सेल।